लोकसभा चुनाव से पहले BJP को haryana में बड़ा झटका लगा है। पूर्व केंद्रीय मंत्री बीरेंद्र सिंह ने Congress में शामिल होकर घर वापसी कर ली है। इस मौके पर Bharat Express के संवाददाता प्रशांत त्यागी ने पूर्व केंद्रीय मंत्री बीरेंद्र सिंह से खास बातचीत की।
कि एक बार फिर से Congress में घर वापसी हुई है। ज़्यादा बातचीत के लिए खुद इस वक्त हमारे साथ हैं। सर, एक बार फिर से हम देख रहे हैं कि Congress का पटका जो है वो आपके गले में है। BJP आप गए थे, केंद्रीय मंत्री भी रहे, तो आखिरकार सर क्या ऐसी चीज़ें रही जो आपको वहाँ पर ठीक नहीं लगी?
नहीं, मैं देखो व्यवहारिक रूप से मुझे जो सम्मान मिला पूरा मिला। प्रधानमंत्री जी आदरणीय मोदी जी की कैबिनेट में मैं केंद्रीय मंत्री रहा, मेरे को विभाग भी, मेरी मिनिस्ट्री भी बहुत अच्छी दी गई, ये सारी बातें हैं। लेकिन जो विचार, मैं ये समझता था कि कहीं ना कहीं Congress के वैचारिक रूप की सोच और BJP में ज़्यादा बड़ा फर्क नहीं, थोड़ा बहुत होगा, वो एडजस्ट हो सकता है आदमी। लेकिन वहाँ मुझे महसूस हुआ कि बहुत से ऐसे मुद्दे हैं जिनमें वैचारिक रूप से BJP बहुत दूर है Congress के विचारों से। Congress के विचार, जैसे मैंने कहा कि Congress एक ऐसी पार्टी है, मेरा अपना राजनीतिक जीवन वहीं से शुरू हुआ, 42 साल में उसमें रहा, कि वो एक मूवमेंट है, उसमें हर आदमी समाता है, हर आदमी की अपनी हैसियत है, छोटा कार्यकर्ता हो, बड़े से बड़ा नेता हो, विचार रखने में किसी को कोई परहेज नहीं, ना कोई किसी पे आक्षेप करता, ना कोई डरता इस बात के लिए। विचारों की स्वतंत्रता, और यही चीज़ है जो किसी प्रजातंत्र को मजबूत रखती है, किसी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को मजबूत रखती है।
Chaudhary Birender Singh ने साफ तौर पर कह रहा है किसी महत्वाकांक्षा के साथ पार्टी में शामिल नहीं हुए हैं और जो उनका अनुभव रहा है वो पार्टी को समर्पित करेंगे और पार्टी को चुनाव जितवाने का काम करेंगे। कैमरा पर्सन आलोक सक्सेना के साथ प्रशांत त्यागी, Bharat Express, दिल्ली।